Electoral bond की बात नहीं है। किसानों के जो रास्ते में कील बिछा करके उनका स्वागत किया जा रहा है, ये सब लोग देख रहे हैं कि किस तरह के किलों का निर्माण किया गया, किस तरह से बाउंड्री वाल कराया गया, किस तरह से अश्रु गैस के गोले फेंके गए, ड्रोन का उपयोग होता था फोटो खींचने में, उससे अश्रु गैस के गोले बरसाए गए। मानो हिंदुस्तान में नहीं पाकिस्तान में आप हो। अपने पूंजीपति मित्रों को लाभ पहुंचाने के लिए या जो जो इस तरह की कार्रवाई चलती है।
फिर बाकी पार्टियों के लिए सिर्फ है कि आपको हिसाब देना है और भारतीय जनता पार्टी के लिए हिसाब नहीं देना है, तो आप केंद्र में है, सत्ता में है, पैसा आपके पास में कहाँ से आ रहा है, काला धन आपके पास में कहाँ से आ रहा है, इसको तो खुलासा करना होगा।
भारतीय जनता पार्टी की पोल खुलेगी कि ये पैसे किधर से किधर से आ रहा है। जो बोलते हैं ना बेनामी संपत्ति, पैसा किसी के अकाउंट में डाला, किसी के अकाउंट में गया, तो ये ब्लैक मनी, तो ये पैसा।
मोदी जी का पुतला फूक दिए, क्यों?
देखिए, जिस प्रकार से मोदी जी चंदा के नाम से, पब्लिक चंदा के नाम से जनता का गाड़ी कमाई को जिस प्रकार से जनता की आंख में धूल झोंक करके उसको जिस प्रकार से शो करते हैं, वो निश्चित तौर से वो शर्मनाक है। और माननीय Supreme Court ने इस बात को खंडन किया कि ये जनता को जानने का हक है।
लेकिन प्रधानमंत्री मन की बात करते हैं, मनमानी करते हैं, उस पर आज रोक लगी है।
इस वक्त राजधानी रांची के फिरालाल में बड़ी संख्या में कांग्रेस जो है विरोध कर रही है। प्रधानमंत्री मोदी का पुतला भी फूका गया। हमारे साथ प्रदेश अध्यक्ष rajesh thakur जी हैं। क्या मैसेज देना था आज आप लोगों को ये पुतला वगैरह फूक करके?
देखिए, जो एक तो Supreme Court ने आदेश दिया है उसका हम सम्मान करते हैं, स्वागत करते हैं। हम लोग लगातार कह रहे थे कि इस तरह की चीज़ों से काला धन सफ़ेद करने वाले लोगों को मदद मिलेगी और वो मिल रही थी, कहीं ना कहीं कोर्ट ने भी इस बात को पाया है। आरबीआई ने कहा, चुनाव आयोग ने कहा, लेकिन प्रधानमंत्री मन की बात करते हैं, मनमानी करते हैं, उस पर आज रोक लगी है। तो उस रोक को रोक लगने के बाद प्राय नियति रही है इस सरकार की कि Supreme Court किसी चीज़ पर जब अंकुश लगा देता है, जब रोक देता है, तो उसके बाद ये लोग अध्यादेश ला करके उसको कंटिन्यू कराना चाहते हैं। तो हम समझते हैं कि उन सभी चीज़ों को लेकर के हमें सड़क से लेकर सदन तक लड़ाई अभी भी लड़ने की ज़रूरत है।
Electoral bond से किसको फायदा हो रहा था, क्या लगता है आपको ये जो छह सालों का जो वक्त गुजरा?
ये कहा गया है उनको एसबीआई को ब्यौरा देने के लिए, तो अभी सारी बातें स्पष्ट हो जाने दीजिए, सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। हम लोग ये जानते हैं कि किस तरह से अपने पूंजीपति मित्रों को लाभ पहुंचाने के लिए या जो जो इस तरह की कार्रवाई चलती है, जो ईडी के हवाले से, जो सीबीआई के उससे, और किस तरह से पैसे जमा कराए जाते हैं, चुनावी बॉन्ड खरीदे जाते हैं, उन सारी चीज़ों पर Supreme Court में गहन अध्ययन करके तभी इस तरह का फैसला दिया है। Supreme Court के फैसले को अब कुछ कहने की ज़रूरत मैं समझता हूँ नहीं है।
अच्छा, क्या देख रहे हैं, कुछ फर्क देख रहे हैं आने वाले चुनाव में जो है इसका फर्क पड़ेगा या फिर ये जो फैसला लिया गया है?
देखिए, जो लगातार इस तरह की मनमानी की बातें करते रहे हैं, सिर्फ Electoral bond की बात नहीं है। किसानों के जो रास्ते में कील बिछा करके उनका स्वागत किया जा रहा है, ये सब लोग देख रहे हैं कि किस तरह के किलों का निर्माण किया गया, किस तरह से बाउंड्री वाल कराया गया, किस तरह से अश्रु गैस के गोले फेंके गए, ड्रोन का उपयोग होता था फोटो खींचने में, उससे अश्रु गैस के गोले बरसाए गए। मानो हिंदुस्तान में नहीं पाकिस्तान में आप हो। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इस सभी चीज़ों को लेकर के चुनाव में जनता निश्चित रूप से निर्णय लेगी।
आज हेमंत सोरेन की जो है रिमांड अवधि खत्म हो गई, होटवार उनको भेजा गया है। bjp जो है वो मुखर है, कह रही है कि हर भ्रष्टाचारी होटवार में होगा और चंपई सोरेन को वो चिता रहे हैं कि जो पार्ट टू है अगर आपने भी उसी तरह से फॉलो किया तो आपका भी जो है आखिरी मंजिल जो है वो होटवार ही होगा। बाबूलाल बोल रहे हैं।
उनका काम है बाबूलाल जी का बोलना। बाबूलाल जी की बातों को बहुत तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है। बाबूलाल जी को जनता सबक सिखाएगी, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। कौन क्या है आपका जांच करा दे तो आप उससे भी बड़े जेल में पाए जाएंगे। यहाँ से लेकर के कहाँ तक मामला है उनको भी पता है। ये अलग बात है कि ईडी अभी किसके कहने पे काम कर रही है सबको पता है। तो अभी चलने दीजिए, आने वाले समय में उनको भी पता चलेगा कौन कितने पानी में है और कौन कितनी सच्चाई के साथ है।
कल मंत्रिमंडल का विस्तार भी होने वाला है, कैसे देख रहे हैं, क्या लग रहा है कि कुछ फेरबदल है? क्योंकि खबरों जो खबर जो आ रही है कि जेएमएम के जो मंत्री है वो वापस से जो रिटेन किए जा रहे हैं, मतलब कोई फेरबदल नहीं है। कांग्रेस में कुछ बदलाव,
फिर बदल तो है ना, मंत्री बनेंगे, नए मंत्री बनेंगे। मंत्री तो नहीं बनेंगे पुराने,
कोई कि, किन्हीं को मौका दिया जा रहा है, कोई नया चेहरा है?
नहीं बिल्कुल नए मंत्री बनेंगे। वो तो अब ये राजभवन का मसला होता है और कभी भी मैं समझता हूँ हिंदुस्तान में अगर ये पूछा जाता है कि कौन मंत्री बनेगा, मैं समझता हूँ ये बेतुका सवाल होता है। इसलिए कि आज तक की परंपरा जो रही है, राजभवन सीधे नाम जाता है। राजभवन जब नाम अनाउंस करती है तभी पता चलता है कि कौन मंत्री बन रहा है, कौन मुख्यमंत्री।
कांग्रेस कोटे से ही कई विधायक हैं जो मंत्री बनने की दावेदारी पेश कर रहे थे। अभी सत्र चल रहा था, विशेष सत्र, सब अपने अपने तरीके से आवाज़ उठा रहे, कह रहे कि हमें मौका मिलना चाहिए और कितनों ने नाराज़गी भी जताई है कि कुछ मंत्रियों का जो परफॉर्मेंस सही नहीं था।
बिल्कुल विधायक मंत्री होते हैं, ये तय है। सभी विधायकों को अपनी बात कहना का हक है, ये भी तय है। मंत्री बनाना हमारे पार्टी का जो नेतृत्व फैसला लेता है वो भी बनना तय है। ये सारी चीज़ें होंगी।
तो rajesh thakur जी, आप कितना संतुष्ट हैं उनके आरोपों से? वो कहा है कि कुछ मंत्री का परफॉर्मेंस सही नहीं था, उनको मौका मिलना
नहीं, वो आप लोग पूछते रहिए, जवाब वो लोग देते रहेंगे, सब संतुष्ट हैं। आप बिल्कुल, इसमें कहीं दो मत है क्या?
ऑल is well.
सरकार दोबारा बनाया और ठोक के बनाया है। जो लोग कहते थे कि सरकार चली गई, उनको सरकार ला के दिखाया है, सरकार चला के भी दिखाएंगे।
चुनाव होने वाला है, विधानसभा हो चाहे लोकसभा हो, विधानसभा की बात कर ले तो ये जो प्रकरण चल रहा है हेमंत सोरेन के साथ में, तो क्या छवि पर असर पड़ा है कुछ झारखंड के साथ?
ये तो जनता बताएगी, जनता ज़्यादा बेहतर तरीके से बताएगी। जो लोग बता रहे हैं छवि खराब करने का प्रयास कर रहे हैं और देश और दुनिया में झारखंड को बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं, उन सबको जनता चुनाव में सबक सिखाने का काम करेगी।
क्या है हमारे साथ राजीव रंजन जी हैं, क्या कहिएगा ये जो चीजें चल रही है, Supreme Court ने कहा है कि ये असंवैधानिक है इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड को लेकर।
देखिए, जिस प्रकार से ये ये चीज़ें बिल्कुल धीरे धीरे परत दर परत साफ होती जा रही है तस्वीर कि किस प्रकार से संविधान और संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग राजनीतिक स्वार्थ पूर्ति के लिए किया जाता रहा है। आज उसी के दृष्टिकोण से ये फैसला बहुत महत्वपूर्ण है। तो जनता के सामने सच्चाई को लेकर के कांग्रेस पार्टी ने आने का काम किया है।
आज जो आप लोगों ने पुतला फूका है, इससे क्या मैसेज देना चाह रहे थे?
मैसेज बिल्कुल स्पष्ट और साफ है कि चीज़ें अब साफ तौर पर जनता को भी नज़र आनी चाहिए और जनता को यह समझना चाहिए कि हर चीज़ के आड़ में किस प्रकार से राजनीतिक स्वार्थ सिद्धि की जाती है, उसी को लेकर के आज कांग्रेस पार्टी सड़कों पर है।
लोकसभा चुनाव के कुछ ही महीने पहले ऐसा फैसला लिया गया है, इसको किस तरीके से?
बिल्कुल ये आने वाले चुनाव को दृष्टिकोण से भी ये मील का पत्थर साबित होने वाला है और हमें न्यायिक व्यवस्था और कानून व्यवस्था और कोर्ट पर पूरा विश्वास है।
हीरालाल पहुँचे, मोदी जी का पुतला फूक दिए, क्यों?
देखिए, जिस प्रकार से मोदी जी चंदा के नाम से, पब्लिक चंदा के नाम से जनता का गाड़ी कमाई को जिस प्रकार से जनता की आंख में धूल झोंक करके उसको जिस प्रकार से शो करते हैं, वो निश्चित तौर से वो शर्मनाक है। और माननीय Supreme Court ने इस बात को खंडन किया कि ये जनता को जानने का हक है कि आपका जो 700 करोड़ रुपया जो है, मतलब वो पैसा को जानने का जनता को अधिकार है। और इससे पहले आप क्या बोलते थे कि जनता चंदा से आया, तो कहाँ से आया है? फिर बाकी पार्टियों के लिए सिर्फ है कि आपको हिसाब देना है और भारतीय जनता पार्टी के लिए हिसाब नहीं देना है। तो आप केंद्र में है, सत्ता में है, पैसा आपके पास में कहाँ से आ रहा है, काला धन आपके पास में कहाँ से आ रहा है, इसको तो खुलासा करना होगा। आज माननीय माननीय उच्च माननीय माननीय न्यायालय का आभार व्यक्त करेंगे कि जनता के सामने उन्होंने पट्टी खोलने का काम किया।
नहीं लगता है कि धीरे भैया, धीरे धीरे धीरे, बहुत ज्यादा समय लग गया ना इस फैसले पर, क्या लगता है आपको?
नहीं नहीं, ठीक है, माननीय न्यायालय का कार्य में थोड़ा विलंब होता है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, लोगों के सामने ये मामला सच तो सच तो सामने आया।
किस इससे बीजे इससे इससे bjp को फायदा हो रहा था, आपको क्या लगता
निश्चित तौर से bjp अर्थ का ही प्रयोग कर रहा है और काला धन का उपयोग आज भारतीय जनता पार्टी कर रहा है। नतीजा क्या है? देश का बंटाधार करा दिया गया है।
कि जनता पे विश्वास है नहीं और पूरी चीज़ों को Supreme Court गवर्न कर रहा है, तो देश में शासन नाम की चीज़ नहीं है। और शासन जो देश का है, केंद्र सरकार है, वो अपनी सुविधा के अनुसार अपनी मुहैया कैसे करे उस पर देख रहा है। छः हज़ार करोड़ रुपया का बॉन्ड आया छः साल में। आप ये समझ लीजिए कि इस पैसा किसने दिया, किधर से आया, यहाँ का पैसा था, उधर गया, बेनामी था। तो इन सब को देख करके Supreme Court का निर्णय स्वागत योग्य कदम है। और आपको मैं बताऊं कि भारतीय जनता पार्टी की पोल खुलेगी कि ये पैसे किधर से किधर से आ रहा है। जो बोलते हैं ना बेनामी संपत्ति, पैसा किसी के अकाउंट में डाला, किसी के अकाउंट में गया, तो ये ब्लैक मनी, तो ये पैसा अब जग जाहिर हो जाएगा।
ये भी तो कह रहे थे कि अरुण जेटली बाकायदा इसको लेकर के आए थे इस, इस प्रस्ताव को, और उन्होंने कहा था, दावा किया था कि ब्लैक मनी पर रोक लगाया जाएगा, फिर Supreme Court ने
तो अरुण अरुण जेटली जी बेचारे आज नहीं है, उनको नमन करते हैं। अरुण जेटली जी ने इतना नहीं समझ पाया कि भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है, मोदी की सरकार है, इतना भ्रष्ट और इतने लूट की सरकार होगी।
चुनाव पर असर देख रहे हैं इस फैसले पर।
भाई उनको तो किस काम पे तो मांगना नहीं है वोट, एन केन प्रकरण धर्म जाति इसी सब पे वोट मांगना है, तो उनको क्या फ़र्क पड़ेगा? उनको कोई फ़र्क नहीं, वो नया कुछ ना कुछ अपना समीकरण बैठाते हैं। आम जनता की हित की कोई बात है, आप खुद स्वयं महसूस कीजिए कि आप आज कहाँ हैं। पेट्रोल सौ रुपया खरीद रहे हैं, डीजल पंचानवे रुपया खरीद रहे हैं, चावल कैसा है, आटा कितना, तो आप अपने महसूस कीजिए ना कि आप पे क्या गुजर रही होगी। अगर आपका पैंतीस हज़ार रुपया पे होगा तो आप घर कैसे चलाते होंगे। तो उनको इन सब चीज़ से कोई मतलब, उनको एक ही मतलब है कि हमारा सत्ता बरकरार रहे और हम अपने दोस्तों को फ़ायदा पहुँचाते रहें।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.